हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है DK Sir Classes में। जितने भी प्यारे बच्चे class 12 के हैं बाबू, class 12 के बच्चे हैं और इस बार 2025 में बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हो, तो आप सबको पता चल गया है कि 24 फरवरी से आपका जो है हिंदी का पेपर होने वाला है। और आज की इस वीडियो में देख सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ पे तो सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट गद्यांश लेके आ चुके हैं और एक एक गद्यांश का यहाँ पे सॉल्यूशन बताएंगे और यहाँ पे कैसे लिखना है ये तरीका भी बताएंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट देख सकते हैं ये आपका पद्यांश है और बोर्ड एग्जाम में कैसे सॉल्व करना है एक एक पद्यांश हो या गद्यांश को, ताकि आज की इस वीडियो को सीख लेते हैं बाबू, तो आपके यहाँ से 10 नंबर पक्का होने वाला है। और आज की इस वीडियो में जो आप देख रहे हैं वायरल मोस्ट इंपॉर्टेंट ये गद्यांश और पद्यांश। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे बाबू देखिए क्या बताने वाला हूँ। सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट गद्यांश बताऊंगा यहाँ से, जो कि राष्ट्र के स्वरूप वाला चैप्टर से होने वाला है। और ये भी बताऊंगा ट्रिक कि आप किसी भी गद्यांश को कैसे पहचान लेंगे कि हाँ ये किस पार्ट से दिया गया है। ठीक है, चलिए फटाफट से बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। और ये जो आप क्वेश्चन देख रहे हो प्यारे बच्चों, ये देख सकते हैं ये कितने बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक है, चलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, पहला काम क्या है इसमें कि शुरू से लेके अंत तक इस गद्यांश को अच्छे से एक बार पढ़ना है। ठीक है, और देख सकते हैं ये 2020 में, 22 में, 23 में, 24 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। देखिए सबसे पहले पढ़ते हैं, ट्रिक समझाएंगे कि साहित्य, कला, नृत्य, गीत, आमोद प्रमोद अनेक रूपों में राष्ट्रीय जन अपने अपने मानसिक भावों को प्रकट करते हैं। आत्मा का जो विश्वव्यापी आनंद भाव है वह इन विविध रूपों में साकार होता है। यद्यपि बाह्य रूप की दृष्टि से संस्कृत के ये बाहरी लक्षण अनेक दिखाई पड़ते हैं, किंतु आंतरिक आनंद की दृष्टि से उनमें एक सूत्रता है जो व्यक्ति सहृदय है। ये डॉट डॉट करके और लास्ट में थोड़ा सा लिख दिया हूं कि पहचान जाएंगे राष्ट्र के लिए क्या है, स्वास्थ्यकर है। आप इस तरीके से जब गद्यांश देखेंगे बोर्ड एग्जाम में बाबू, आपको इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए यहाँ पे 5 क्वेश्चन रहेंगे, दो दो नंबर के ये प्रत्येक क्वेश्चन। पहले लिखा है उपर्युक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। इस तरीके से पेपर में आएगा तो आपको मैं बता दूं कि कैसे पहचानेंगे कि किस पाठ से दिया है। तो साहित्य, कला, नृत्य, गीत, आमोद प्रमोद अनेक रूपों में राष्ट्रीय जन। देखिए आपको पाठ का नाम का एक छोटा सा अंश, इसी को कीवर्ड बोलेंगे। जैसे राष्ट्रीय जन लिखा है ना यहाँ पे, तो राष्ट्रीय जन का मतलब जब बोल दिया तो आपको पहचान आ गया कि राष्ट्र का स्वरूप जो हमारा चैप्टर है वहां से ये मिलता जुलता है, इसलिए यहाँ पे पाठ का नाम का अंश कहीं ना कहीं गद्यांश में छिपा होगा, तो पहचान लेंगे। ठीक, अब देखिए यहाँ पे काम आएगा, देखिए गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम पूछा है तो आपको पता चल गया राष्ट्र के स्वरूप किस, किसने लिखा है, तो उसके बाद वासुदेव शरण अग्रवाल बोल देंगे, इसके लेखक हो जाएंगे। आराम से दो नंबर काम कर लेंगे इसी तरीके से। और देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, ये जो अंडरलाइन के इसकी व्याख्या करेंगे। एक एक क्वेश्चन का अर्थ हम देखिए यहाँ पे बताने वाले। सबसे पहले चलिए गद्यांश सॉल्व करने का ट्रिक समझिए प्यारे बच्चों। ये क्वेश्चन नंबर तीन पे आएगा और आप लोग देखेंगे ऐसे ही आपको लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या तीन, ठीक है। इसके बाद संकेत लिखेंगे, क्योंकि देखिए दो गद्यांश पेपर में आते हैं, उसमें से किसी एक को करना होगा, तो आप संकेत लिख लीजिएगा कि मैंने इस गद्यांश को सॉल्व किया है। जिसे संकेत में साहित्य कला लिख देंगे, शुरू वाले शब्द दो वर्ड, वर्ड उठा के, और बीच में इतना बड़ा लिखने के बजाय डॉट डॉट करके, और लास्ट में यहाँ पे के लिए स्वास्थ्यकार लिख देंगे, तो गद्यांश का यहाँ पे संकेत हो जाएगा, ठीक। अब इसमें पहला क्वेश्चन पूछा था ना कि रेखांकित, सॉरी गद्यांश की पाठ और लेखक का नाम बताइए, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पहला का आंसर लिखेंगे कि पाठ का नाम जो होगा राष्ट्र का स्वरूप, ठीक है। और इसके लेखक कौन है बाबू, तो ब्लैक पेन से लिखिएगा लेखक का नाम डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल जी। इस तरीके से पाठ का नाम, लेखक का नाम सब लिख देंगे तो यहाँ से दो नंबर आपका मिल जाएगा। इसी तरीके से पेपर में लिखना है, ठीक। अगर इसी को संदर्भ में बोल दे कि संदर्भ में लिखिए इसको, तो आप संदर्भ भी बना के लिख सकते हैं कि यह गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक गद्य भाग में संकलित किस पाठ से, राष्ट्र के स्वरूप, जिसके राइटर डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल के द्वारा उद्धृत है। बस आप संदर्भ भी बना के लिख सकते हैं या इस टाइप से पूछे तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है रेखांकित अंश की व्याख्या करें। आपको क्या करना है प्यारे बच्चों, ध्यान समझिए कि साहित्य से लेके और कहां तक, यहां तक दिया है। देखिए एक सूत्रता, इतने का पूरा आपको इसका व्याख्या करना है कि कह क्या रहा है इस लाइन का भाव। जिसे साहित्य कला, नृत्य, गीत, आमोद प्रमोद अनेक रूपों में राष्ट्रीय जन अपने अपने मानसिक भावों को प्रकट करते हैं, ठीक है। इस तरीके से यहां तक पहले समझाता हूं कैसे लिखोगे। देखो यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या लिख लेना, ठीक। लिखोगे कि लेखक का कहना है, ठीक है, कि एक ही राष्ट्र में, राष्ट्र जो हमारा पूरा भारत है, जितने में भारतवर्ष है उसको हम राष्ट्र बोलेंगे बाबू, ठीक। कि लेखक का कहना है कि एक ही राष्ट्र में अनेकों संस्कृतियां, यानी कि हमारे यहाँ के अनेक प्रकार की संस्कृतियां हैं, हर एक राज्य में अलग गीत गाने होते हैं, अलग मतलब कि अनेकों फलती फूलती है, ठीक है ना। इसके बाद अब यहाँ पे इन संस्कृतियों के अनुयायी नाना प्रकार के आमोद प्रमोद में अपने हृदय के उल्लास को प्रकट किया करते हैं, ठीक है, इतना हो जाएगा, किया करते हैं। इसके बाद आत्मा का जो विश्वव्यापी आनंद भाव है, यहाँ पे लिखेंगे बाबू, देखिएगा <clears throat> यहाँ तक हो गया ना। साहित्य कला, साहित्य कला, नृत्य, गीत इत्यादि संस्कृत के विविध अंग हैं। इस तरीके से यहाँ तक कर लेंगे हम लोग, ठीक है। अब यहाँ से देखिए, वह इन विविध रूपों में साकार होता है। यद्यपि बाह्य रूप की दृष्टि से संस्कृत के ये बाहरी लक्षण अनेक दिखाई पड़ते हैं, किंतु आंतरिक आनंद की दृष्टि से उनमें एक सूत्रता है। बस यहीं तक, यहीं तक हमें बताना है। तो बताएंगे कि इनका प्रस्तुतिकरण उस आनंद की भावना को व्यक्त, क्या बताएंगे, उस आनंद की भावना को व्यक्त करने के लिए किया जाता है जो संपूर्ण यानी कि पूरे विश्व की, पूरे राष्ट्र की आत्माओं का यहाँ पे क्या है, विद्यमान होता है, आत्माएं, ठीक है ना। इस तरीके से आप लोग इसका रेखांकित अंश की व्याख्या कर लेंगे। तो यहाँ से दो नंबर मिल जाएगा, प्रत्येक क्वेश्चन दो दो नंबर का होगा, ठीक। अगला प्रश्न यहाँ पे कि सहृदय के आनंद पक्ष को कौन स्वीकार करता है, तो इसी में इस क्वेश्चन का आंसर दिया है बाबू। देखिएगा यहाँ पे सहृदय लिखा होगा, आपने जब पूरे गद्यांश को पढ़ा है तो आपको पता चल जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट ही लिख दिया हूँ क्योंकि आपको यहाँ पे समझाने में टाइम ज़्यादा वेस्ट न लूँ और चीज़ें समझाऊँ। सहृदय व्यक्ति की ही प्रत्येक संस्कृति के आनंद पक्ष को स्वीकार करते हैं। देखिए यहाँ पे सहृदय व्यक्ति ही यानी कि आनंद भाव जो है इन विविध रूपों में साकार करते हैं। मतलब इस गद्यांश को जब अपने बुक से पढ़ेंगे, अपने क्वेश्चन बैंक से पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा, सारा क्वेश्चन का आंसर इसी में होगा। चार नंबर, प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक के राष्ट्र के किस स्वरूप पर प्रकाश डाला गया, किस पे, तो यहाँ पे बताएंगे प्यारे बच्चों चार नंबर का आंसर कि प्रस्तुत पंक्ति में क्या बताएंगे कि प्रस्तुत पंक्ति में लेखक ने विविध मतलब अनेकों संस्कृति वाले राष्ट्र की एक सूत्रता और उसमें उसकी एकीकृत, एकीकृत का मतलब किसी चीज को एक रूप दिखा के स्वरूप पर प्रकाश डाला गया है, ठीक है। इस तरीके से इसका आंसर बताएंगे। अगला क्वेश्चन लिखा है पांच नंबर कि मानसिक एवं स्वास्थ्यकर शब्दों के अर्थ बताइए कि मानसिक का अर्थ क्या होता है, स्वास्थ्यकर का अर्थ क्या होता है, दो के अर्थ बता देना है दोनों चीज का। तो यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले पेपर में ऐसे आप भी लिखिएगा कि मानसिक का मतलब होता है मन से उत्पन्न, जो चीजें हमारी दिल से आत्मा से निकलती है वो मानसिक रूप से होती है, ठीक है। स्वास्थ्यकर का मतलब होता है तंदुरुस्ती प्रदान, प्रदान करने वाला। बस ऐसे ही आपको क्वेश्चन पूछेगा। ये आपके गद्यांश हैं, इसमें पांच क्वेश्चन थे, सॉल्यूशन ऐसे मैंने बता दिया, अच्छे से तैयारी करना, एक एक क्वेश्चन आपको टकराएगा जो बताने चाह रहा हूं इस वीडियो में। तो आपने गद्यांश पढ़ लिया, अब हम लेके चलते हैं बाबू ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पद्यांश पे। देख रहे हैं ना, 24 फरवरी को आपको पेपर में देखने को मिलने वाला है, तो अच्छे से पढ़ लेना, एक एक चीज हम समझाएंगे, ठीक है। देखिए लिखा है इसमें, शुरुआत करते हैं कि लज्जाशिला पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आए, होने देना विकृति वसना तो न तू सुंदरी को।
जो थोड़ी सी भी श्रमिक वह गोद ले श्रांति खोना, होठों की अवकमल मुख की मलानताएं मिटाना। कोई क्लांतक कृषक ललना खेत में जो दिखावे, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना। जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे ला छाया द्वारा जलद करना तप्त फुतंगा को। आपने ये आठ लाइन का पंक्ति पद्यांश के रूप में पढ़ा है और ये पेपर में देख सकते हैं 2022, 23, 24 में पूछा जा चुका है। इससे भी पहले भी आ चुका है, 22 से पहले लगातार आया है। इसमें देखिए क्वेश्चन किस टाइप से पूछेगा बाबू। देखिए कि उपर्युक्त पद्यांश के शीर्षक का नाम बताइए और इस शीर्षक के कवि कौन है उसका नाम बताइए। एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट पद्यांश है। इसमें रेखांकित अंश की व्याख्या पूछ लिया है। राधा पवन दूतिका से राह में पथिकों के साथ कैसे व्यवहार करने को कहती है। एक एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे हम लोग करेंगे। सबसे पहले ध्यान दीजिए बाबू, आपको संकेत लिख लेना है। प्रश्नोत्तर संख्या ये चार में आएगा। संकेत लिखेंगे इसलिए कि आपको दो पद्यांश दिए रहेंगे, आप कौन सा पद्यांश सॉल्व कर रहे हैं एग्जामिनर को पता चल जाए इसलिए। तो लज्जाशिला पथिक डॉट डॉट फुतंगना को यहाँ पे मैंने आपको बता चुका है कैसे ये संकेत करना है। इसके बाद पहला क्वेश्चन बोला था ना कि पाठ का नाम बताइए, यानी कि शीर्षक यहाँ पे लिखना बाबू आप। शीर्षक का नाम पवन दूतिका से लिया गया है और ये जो है अयोध्या सिंह उपाध्याय जी के ये द्वारा ये आ, मतलब पाठ लिखा गया था और इसमें एक गद्यांश पद्यांश पूछा गया है। तो इसका हो जाएगा पहला क्वेश्चन का आंसर कि पाठ का जो नाम होगा पवन दूतिका से और इसके जो कवि होंगे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी। ठीक है, अगला क्वेश्चन इसमें दिया है अगला क्वेश्चन कि लज्जा, यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या बोला है दूसरा में, देखिए यहाँ पे है ना, तो इसमें चार लाइन यहां से लेके यहां यहां तक यहां तक बताएंगे कि लज्जाशीला पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आए होने देना विकृति वसना तो न तो सुंदरी को। यहाँ पे पहले दो लाइन का हम लोग व्याख्या करते हैं। चलिए करेगी हे पवन, यदि तुझे मार्ग में कोई लाजवंती स्त्री दिखाई पड़े तो इतने वेग से न बहना। यहां पे देखना बाबू, जो थोड़ी भी श्रमिक वो गोद ले श्रांतिक होना, यही चीज है, आपको अच्छे से पढ़ लेना है। हम नीचे वाली लाइन का बता रहे हैं अर्थ। हे पवन, यदि तुलसी मार्ग में कोई लाजवंती स्त्री दिखाई पड़े तो इतने वेग से न बहना कि उसके वस्त्र जो है उड़कर अस्त व्यस्त हो जाएं और उसका शरीर उघड़ जाए। तो यहां तक मैंने पढ़ दिया है, ठीक है।
जो थोड़ी भी श्रमित वह गोद ले श्रांति खोना, होठों की और कमल की मुख की मलनताएं मिटाना, कोई क्लांतक कृषक ललना खेत में जो दिखावे, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना। तो यहाँ से इस लाइन को हम लोग बताएंगे, ध्यान समझिए कि यदि वह थोड़ी सी या थोड़ी भी थकी दिखाई दे तो उसे गोद में लेकर उसकी थकान को मिटा देना, जिससे कि अब यहाँ पे बोला है जिससे कि थकान के कारण उसके सूखे हुए होठ और मुरझाया हुआ कमल सदृश मुख प्रफुल्लित हो उठे, यानी खुशियों से आनंदित हो उठे। इस लाइन का यहाँ पे जो है हम लोगों ने रेखांकित की व्याख्या कर दिया। अगला क्वेश्चन है इसमें तीन नंबर कि राधा पवन दूतिका से राह में पथिकों के साथ कैसा व्यवहार करने के लिए कह रही है। तो राधा जो है वो पवन दूतिकों से, देखिए कैसे लिखेंगे बाबू, कि राधा पवन दूतिकों से, दूतिका से राह में पथिकों के साथ परोपकार का व्यवहार करने के लिए कहती है, यानी परोपकार कीजिए किसी के प्रति, उसकी सहायता करें, ठीक है, इस तरीके से इसका आंसर करेंगे। अगला है चार नंबर कि कृषक ललना शब्द में कौन सा समास होगा। समास पूछा है ना कि कृषक ललना शब्द में समास कौन सा होगा, तो यहाँ पे बताएंगे कृषक ललना जो शब्द है इसमें तत्पुरुष समास है। कौन से? तत्पुरुष समास। जब आप समास के बारे में अच्छे से गहन अध्ययन करेंगे तो उसमें दिया है कि कौन सा कैसे पहचान करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कृषक ललना और फुतंगना शब्दों का अर्थ बता दीजिए सर। तो यहाँ पे लिखेंगे कृषक ललना यानी किसान स्त्री हो जाएगा, फुतंगना यानी कि स्त्री के रूप में आ जाएगा। तो इस तरीके से ही क्वेश्चन का आंसर आपको दे देने हैं। तो ये जो आप पद्यांश आपने पढ़ा एकदम ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो पेपर में आने का काफ़ी चांस है 2025 के 24 फरवरी को। और यहाँ पे जो आप गद्यांश देखिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका पीडीएफ जो है मैं बना के रख लिया हूँ, टेलीग्राम पे सेंड करूंगा, आप सब लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लो बाबू। टेलीग्राम का नाम है DK Sir Classes. आप लोग जितने 2025 में पेपर दोगे आप सबको मैं हैंड रिटन नोट्स का टेलीग्राम पे क्या करूंगा तो DK Sir Classes पे नोट्स भेज दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये यूट्यूब वाला चैनल को भी, और बेल आइकन को प्रेस करके रखना ताकि कोई वीडियो मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.